हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू नॉलेश प्राइम एंड माइनम इस अरनाप कुमार चक्रवर्ती ऐसा कई बार हमारे लाइफ में होता है कि जाको हमको कोई डिसेंट लेना पड़ता है तो हम कंफ्यूस हो जाते हैं मिटें दो चॉइसे कि हम कौन से चॉइस का साथ जाए और लो वीडियो में जितने भी डिसेंट मेकिंग से रिलेटेड डाउट समसारे क्लियर करने वाला हूं सो विताओट इनी डिले लेट्स स्टार्ट इस वीडियो सो फर्स्ट अफॉल जो लोग सबसे ज्यादा कोशें पूसे हैं वो यह कि सर कोई ऐसा टीप बता दीजिए कोई ऐस सब्सक्राइब कर दोगे इस कंप्लिटली वेस्ट ऑफ टाइम मैंने बहुत सारे टाइम इसमें वेस्ट किया है एंड मैंने बहुत सरे चीज़ अपलाई करके भी देखी हैं सो मैं एक्सपेरेंस साथ बता सकता हूं कि यह बिल्कुल बगवास है जो डिसेंट मेकिंग है इ गलत चॉच को साथ जाओ और आपका जो डिसेंग वो गलत हो जाए और अगर आप सही चॉच को साथ जाते हो तो इस वेरी गूड बट दे इस नो वेल डिफाइन डूल फो डिसेंग मेकिंग यह चीज़ आप अच्छे सा समझ लीजिए अब मैंने कहा जो डिसेंग में वह तो मैं आईट विरू का तो मैंने ईसा क्यो हूं आपका जाता है तो आप उस एक्सपिरेंस से ते हो और ये यह चाई तो आपने गलत था एक्सपिर्लिंस से सीक लिया और अचई को साथ जूच शॉच को ऐथा एगा तो आप दिसेंग में पहले जीश öU होग सीख्अ क्त आपका वो सही हो जाता है तो इसलिए जब भी आप अपने लाइफ में wrong decisions लेते हो तो हमेंसे उस चीज़ से सीखिए लोग बार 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 ये question भी पूसे हैं कि सर मेरे से बार बार ये गलते हो जाती है तो वो इसलिए होते हैं क्योंकि लोग अपनी जो wrong decision है जो wrong choice को select करते हैं उस चीज़ से वो सीखते हैं और wrong choice को साथ जाते हैं फिर उसको वही पे भूल जाते हैं तो ऐसा बिल्गुल भी मत करिए जब भी आप wrong choice को साथ जाते हैं जब आप decision गलत हो जाता है तो उस चीज़ से सीख लीजिए ताकि जब future में दुबारा वैसा situation आए तब आप उसको अच्छे से deal कर पाओ इस वीडियो का सबसे important part अभी आता है और वो यह है कि always listen to the advice or suggestion of your parents और your relatives क्या होता है कि जो youngsters हैं और जो हमारे parents हैं दोनों के बीच में काफी age difference रहता है और हमारे parents obviously ज्यादा mature रहते हैं हमसे और हमारे life में जब भी कोई problem आती है तो हम अपने दीमाग लगाना चालू कर देते हैं और कई बार हम wrong choice का साथ जाते हैं और हमारे जो decision है वो गलत हो जाता है हमारे parents हमको advice देते हैं कि बेटा ऐसा मत करो ऐसा करो लेकिन हम उनकी बात नहीं सुनते हैं क्योंकि हमारी जो thinking process अवो थोड़ी अलग होती है और हमारे parents के thinking process अलग होती है they are more mature than us और आपको जितने भी यह youngsters हैं आप सभी को आपके parents का advice जरूर लेना चाहिए ऐसा बहुत बार गलती होते हैं parents का advice नहीं सुनते हैं और हम गलत decision ले लेते हैं तो जब भी आपको ऐसे problem में first हो जहां पी आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आपको क्या करना चाहिए क्या even friends एक और question जो लोग बहुत पूछते हैं वो यह कि जब भी मैं अपने life में कोई बड़ा decision लेने वाला होता हूं तो बहुत बार वो fail हो जाते हैं तो मैं अपने life के बड़े decisions कैसे सही ले सकूँ तो इसको छोटे से example के मदद से समझते हैं for example कोई इंसान है जिसको एक particular car पस अच्छत है कि 10 lakh rupees मेरे को इससे अभी अच्छी कार मिल रहे थी फिर बाद में उसको अपने decision पर regret होता है तो आपको बाद में regret ना हो इससे अच्छा पहले ही proper research कर लें so the fourth point is always research before jumping into a conclusion लोग बहुत बार ऐसी गलती करते हैं कि उनको जो चीज़ पसंद होती वो तुरंच आके उसको फट से ले लेते हैं या फिर life के जो बड़े decisions है वो खटा-खट ले लेते हैं तो ऐसा बिलकुल भी नहीं करना चाहिए जब आप life में कोई बड़े decisions लेने वाल feelings not always yeah but sometimes ऐसा बहुत बहुत होता है जब हमारे पास बहुत सारे choices होते हैं और हमको समझ में नहीं आता है कि हमको कौन से choices जाना चाहिए तब आपको एक बार आपके gut feeling की जरूर सुननी चाहिए और आप अपने gut feeling से decent भी ले सकते हैं बहुत बार decent गलत हो जाते हैं कई बार सही हो जाते हैं तो at least give it a try हो सकता है side decision हो तो बहुत अच्छी बात है अगर गलेट decent होता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है आप उस चीसे सीख लीजिए आपने क्या गलती की and then जब आपके future में आपके साथ वैसा same situation आएगा देन आपको पता है कि आपको कौन से साथ जाना चाहि So let's sum up some important points from this video. So number one is there is no well defined rule for decision making. Asa कोईभी रूल नहीं बनाय है और नहीं कभी बनेगा जिससे आपने लाइफ में हमेसा सही decisions ले सको. So forget about that. Second point is learn from your experience. Decision making is a learning process. आप गलतिया करोंगे उससी सिखोगे and then आप सही डिसेंस लोगे So it is a learning process Third point, take advice or take suggestion from your parents, relatives or even friends हमारे parents हम से ज़्यादा mature हैं वो हमारे ए से गुजर चुक है तो उनको पता है कौन सी डिसेंस सही है कौन सी गलस था है So always listen to them, don't ignore them Fourth point is, जब आपने life में कोई बड़े डिसेंस लेने वाले होते हैं तो don't jump into a conclusion, तो फटा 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 Do proper research and then jump into conclusion And fifth point is a casual point which is Listen to your gut feelings sometimes So I hope guys, आज की इस वीडियो से आपको कुछ सीखने के लिए मिला होगा अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा थे And don't forget to hit the like button, share it with your friends And drop your thought in the comment section So we'll see you in the next video, तब तक रे आपना ख्याल रखिये And thank you for watching this video